अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? होप अच्छे होंगे। तो आज मैं शेयर करने वाली हूँ वेजिटेबल्स की सब्ज़ी, बहुत ही अच्छी है जो ठंड में विंटर के सीज़न में ये बहुत ही टेस्टी लगता है। अगर इसको गरम गरम चावल के साथ अगर आप सर्व करें तो हम यहाँ पे साग और आलू की सब्ज़ी बनाएंगे जो बहुत ही सिंपल एंड बहुत ही अलग तरीके से। तो वीडियो पूरा देखिएगा, बहुत ही मज़े का बनने वाला है ये डिश। तो सबसे पहले यहाँ पे हमने यहाँ पे पैन चढ़ाया है जिसमें हमने ऑलिव ऑयल डाला है। तो हम ऑलिव ऑयल में बना रहे हैं आज साग की सब्ज़ी। इसमें हमने आलू कुछ कीमे की तरह काट के इसमें आलू को फ्राई करना है अभी थोड़ा सा। तो यहाँ पे हाफ़ टेबल स्पून नमक, हाफ़ टेबल स्पून हल्दी का पाउडर, हाफ़ टेबल स्पून लाल मिर्च का पाउडर डाल के इसे आलू को थोड़ा सा फ्राई करना है, जिससे क्या होगा आलू में एक कलर भी अच्छे से आ जाएगा और आलू का जो क्रिस्पीनेस है वो बरकरार रहेगा, क्योंकि साग में बहुत सारा पानी छोड़ता है। तो आलू को फ्राई करके डालना बहुत ज़रूरी है। इस तरीके से डालेंगे तो बहुत टेस्टी बनेगा। आलू निकाल लिया है हमने। यहाँ पे हमने पचफोड़न के कुछ दाने डाले हैं जिसे थोड़ा सा हमें कड़कड़ा देना है। और यहाँ पे हमने दो तीन प्याज कट कर लिया है, बारीक कटा प्याज डालना है यहाँ पे, और प्याज को थोड़ा सा फ्राई करना है। यहाँ पे तीन से चार हरी मिर्च डाली है और गार्लिक, चॉप्ड गार्लिक भी हमने यहाँ पे ऐड किया है। तो प्याज और गार्लिक एंड हरी मिर्च थोड़े से जब ब्राउन हो जाए, हल्के से ब्राउन कलर जब इसका टेक्सचर चेंज हो जाए, तो हमने यहाँ पे कटे हुए साग को धो के रख लिया था और यहाँ पे इसमें शामिल कर देना है। साग का पानी छन्नी में निकाल लेना है पूरा। तो अगर पानी निकाल के डालेंगे तो बहुत जल्दी ये पक जाता है। और दो से तीन मिनट के लिए इसे वैसे ही छोड़ देना है। यहाँ पे एक वन टेबल स्पून भर के हमने नमक ऐड किया है और उसके बाद इसको हिला लेना है। तो इसको हिलाने के बाद नीचे से ऊपर कर ले, संग संग इसको नहीं करते हैं क्योंकि थोड़ा सा मतलब ये होता है। तो बस दो मिनट के बाद इसको पलटी लगाया, उसके बाद कवर कर दिया था पाँच से दस मिनट के लिए। यहाँ पे सारा पानी देखिए सूख चुका है और बस इसको थोड़ा सा पलट लेना है। और और यहाँ पे अभी थोड़ा सा और हमको इसको पकाना है। तो देखिए पानी जब पूरा अच्छे से सूख जाए तो यहाँ पे हमने जो फ्राई किया हुआ आलू है उसको इसमें शामिल कर लेना है, क्योंकि आलू भी हमारा फिफ्टी परसेंट कुक हो चुका है और अब साग भी कुक हो चुका है। तो दोनों को अब मिक्स कर देना है यहाँ पे और बस इसको अच्छे से मिला लेना है। अब यहाँ पे पाँच मिनट मिनिमम पकाना है, जिससे क्या होगा जो फिफ्टी परसेंट है वो पूरा और भी पक जाएगा और पानी तो ऑलरेडी सूख चुका है। तो बस इसको आलू को मिला लेने के बाद इसको हमें कवर कर देना है और पाँच मिनट के बाद इसे खोल लेना है। तो देखिए पूरा आलू भी अच्छे से पक गया है और दोनों एक साथ मिक्स हो चुका है। तो यहाँ पे जो है साग आलू अच्छे से पक के तैयार हो गया, पानी भी इसकी पूरी सूख चुकी है। तो यहाँ पे रेडी हो चुका है अब ये साग आलू हमारा सर्व करने के लिए। तो देखिए यहाँ पे हमने गर्मा गर्म सा लाल साग और आलू का सब्ज़ी इतना सिंपल तरीके से हमने बनाया है, लेकिन ये बहुत टेस्टी बनता है। इस तरीके से अगर आप बनाएंगे तो इससे ज़रा सा भी कच्चापन नहीं समझ में आता है। तो आप इस तरीके से बनाएं और गर्मा गर्म चावल के साथ इस विंटर के सीज़न में इस रेसिपी को बना के घर में सबको खिलाएं, आप खुद भी खाएं। बहुत टेस्टी एंड बहुत ही डिलीशियस है, सिंपल सा रेसिपी लगता है। और वीडियो मेरा पसंद आया है तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल में नए हैं तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thanks for watching the video. अल्लाह हाफिज़।